नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की करंट अफेयर क्लासेस में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर क्लास को बिना किसी रुकावट के। तो हमारी हर क्लास मोटिवेशनल थॉट के साथ स्टार्ट होती है। तो आज का मोटिवेशनल थॉट है कि आप ये मत समझिए कि मेहनत करना मुश्किल भरा है। क्या पता आपकी इस मेहनत के नीचे जो आपको फल मिलेगा वो बहुत ही बड़ा हो और डिफ़िकल्टी के साथ ही ज़िंदगी जीने का मज़ा है। मेहनत डिफ़िकल्टी कहने का मतलब यहाँ पर है कि हार्ड वर्क। हार्ड वर्क जितना आप स्टडीज़ के अंदर करेंगे उतनी बढ़िया आपको रिजल्ट मिलेगा, ये हमेशा देखा गया है। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे कब मनाया जाता है? डायरेक्ट क्वेश्चन डायरेक्ट आंसर 15 मार्च को। वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे 15 मार्च को मनाया जाता है। इस बार की जो थीम रही है वो रही है टैकल प्लास्टिक पोल्यूशन, यानी कि प्लास्टिक पोल्यूशन को हमें समाप्त करना है। ये कब से मनना स्टार्ट हुआ था भाई? 1983 से इसको स्टार्ट किया गया था। लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये है आपका वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे। अगर मैं बात करूँ कि नेशनल कंज्यूमर राइट डे कब मनाया जाता है तो 24 दिसंबर उसका आंसर रहेगा। अब कंज्यूमर राइट्स ऐसा कुछ होना चाहिए, मतलब कि जो उपभोक्ता हैं उनका अधिकार भी होने चाहिए। ऐसा शब्द सबसे पहले किसने दिया था? जॉन कैनेडी ने दिया था। जॉन कैनेडी कौन है? ये यूएसए के प्रेसिडेंट रहे हैं और ये शब्द उन्होंने 1962 में दिया था। भारत की बात करूँ तो भारत में उपभोक्ताओं की प्रोटेक्शन के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए एक अधिनियम बनाया गया था 1986 में। ठीक है, अच्छी बात है। ये जो अधिनियम आपका बना था इसको हाल फिलहाल के दिनों में संशोधित कर दिया गया है, चेंज कर दिया गया है कुछ नियम को। और ये कब संशोधित किया गया है लास्ट बार? 20 जुलाई 2020 को। 20 जुलाई 2020 को इसको संशोधन यानी कि अमेंडमेंट किया गया था। चलिए अच्छी बात है, चलो आगे बढ़ते हैं। प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट, ये जो टेररिज्म एक्ट या अधिनियम है ये श्रीलंका में हाल फिलहाल के दिनों में आया है। और ये श्रीलंका में ऐसा बोला गया है टेररिज्म को रोकने के लिए, संभालने के लिए, कि जो भी महिलाएँ हैं वहाँ पर अब वो बुर्का नहीं पहन सकती। अगर किसी भी महिला को बुर्का में पाया गया तो उसे दो साल की सज़ा हो जाएगी श्रीलंका में, ऐसा वहाँ पर नियम में बोला गया है। अगर मैं श्रीलंका की बात करूँ तो मुस्लिम वहाँ पर मेजोरिटी में नहीं आते हैं, माइनॉरिटी में आते हैं। वहाँ पे जो मेजोरिटी में आता है वो है बुद्धिज़्म, यानी बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग वहाँ पर ज़्यादा हैं। ऐसा सिमिलर लो यानी कि बुरखे पर प्रतिबंध लगेगा फ्रांस में आया था सबसे पहले यूरोपीय देशों में। यूरोपीय देशों में सबसे पहले फ्रांस में आया था। और वर्तमान की बात की जाए तो वर्ल्ड में कुल 19 देश ऐसे हैं जहाँ पर बुरखा प्रतिबंधित है। श्रीलंका यहाँ पर यूज़ हुआ है तो ज़रा देख लेते हैं इस देश के बारे में। श्रीलंका की राजधानी कोलंबो है या जयवर्धनेपुरम कोटा, दोनों यहाँ पर मानी जाती हैं। श्रीलंका के ऊपर एक प्रेबोन आइलैंड है। कौन सा आइलैंड है? प्रेबोन आइलैंड। इस प्रेबोन आइलैंड में भारत और श्रीलंका के बीच में ये पड़ता है और यहाँ पर रामेश्वरम लोकेटेड है। Very very important question, Bharat का रामेश्वर नामक स्थान कौन से द्वीप पर पड़ता है? प्रेबोन आइलैंड पर ये पड़ता है। ये भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है।
एडम ब्रिज आप सभी को पता होगा, राम सेतु ब्रिज। एडम ब्रिज वो पाथवे है, वो रास्ता है जो श्रीलंका और भारत के बीच में जोड़ता है। पाक स्ट्रेट की बात करें तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे स्ट्रेट शब्द जुड़ा हो गया। स्ट्रेट शब्द क्या होता है? स्ट्रेट शब्द का मतलब होता है एक वाटर की कैनाल, यानी वाटर का एक पाथ होता है जो दो समुद्रों को आपस में कनेक्ट करता है। तो पाक स्ट्रेट यहाँ पर देख सकते हैं किस किस के बीच में है, ये इंडिया और श्रीलंका के बीच में है, क्योंकि जो पाक स्ट्रेट होता है वो दो समुद्रों को तो कनेक्ट करता ही करता है, प्लस ये दो बड़े-बड़े लैंड मासेस जो होते हैं, ज़मीनी स्थल होते हैं, उनको सेपरेट करता है। तो दो भूभाग को अलग करने वाली चीज़ को स्ट्रेट कहते हैं। तो भारत और श्रीलंका भूभाग हैं, अलग कौन कर रहा है? पाक स्ट्रेट। नेक्स्ट बात करते हैं, कोलंबो जो पोर्ट है श्रीलंका के ऊपर, उसका जो पश्चिमी हिस्सा है वो भारत के द्वारा बनाया जाएगा। कौन सी कंपनी? अडानी ग्रुप इसको बनाएँगी। और जो पूर्वी हिस्सा है वो जापान के द्वारा बनाया गया है। तो कुल मिला के क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए कि श्रीलंका में बन रहा कोलंबो पोर्ट किन देशों के द्वारा बनाया जा रहा है, तो आंसर हो जाएगा इंडिया एंड जापान। नेक्स्ट हम बात करें स्लाइनेक्स और Mitra Shakti, very very important question. SLINEX and Mitra Shakti, ये दो ऐसी एक्सरसाइज हैं आर्मी की, एयरफोर्स की, जो इंडिया और श्रीलंका के बीच में की जाती हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। भारत और श्रीलंका में होने वाली एक्सरसाइज कौन सी हैं? स्लाइनेक्स एंड मित्र शक्ति। नेक्स्ट आप बढ़े, हम्बनटोटा पोर्ट, ध्यान रखिएगा, very very important question. Hambantota port Bharat में है या श्रीलंका में है या अंडमान निकोबार में है, कुछ भी क्वेश्चन अगर आपको आए तो ध्यान रखना है। हम्बनटोटा पोर्ट आपका श्रीलंका में है और ये port strategic point of view से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि चाइना इस पोर्ट को बना रहा है। चाइना के इस पोर्ट के बनाने के बाद वो अपना नेवल बेस यहाँ पर लगा सकता है और इंडिया को तीनों तरफ से समुद्र में घेरने की वो तैयारी कर रहा है। नेक्स्ट हम बात करें कच्चा टीवू आइलैंड। कच्चा टीवू आइलैंड वो द्वीप है जिसको श्रीलंका तो कहता है कि ये हमारा है, इंडिया कहता है कि वो हमारा है, लेकिन इंडिया श्रीलंका को उसको दे नहीं सकता क्योंकि कच्चा टीवू आइलैंड पे डेवलपमेंट करने की सोच रहा है चाइना। अगर ऐसा हो जाता है तो चाइना भारत के करीब आ जाएगा काफ़ी ज़्यादा, इसलिए ये डिस्प्यूटेड है, यानी कि विवादास्पद है किसके बीच में, भारत और श्रीलंका के बीच में। ध्यान रखिएगा, वो कौन सा द्वीप है जो भारत और श्रीलंका में विवादित है, तो उसका नाम है कच्चा तीवू आइलैंड। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़े, Ibrahim African leadership prize. Ibrahim African leadership prize क्या है, किसको दिया गया है? तो हाल फिलहाल के दिनों में इसे नाइगर के प्रेसिडेंट, नाइगर आपका साउथ अफ्रीका के ऊपर देश पड़ता है, यानी कि अफ्रीका महाद्वीप के अंदर देश है, और इसके जो प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद इशिकू, मोहम्मद इशिकू को ये अवार्ड दिया गया है। यहाँ पर नाइगर की बात की गई है तो नाइगर की जो कैपिटल है वो है नियामे। नियामे यहाँ की कैपिटल है और करेंसी यहाँ की है फ्रैंक, ध्यान रखिएगा। ये अवार्ड दिया किससे जाता है भाई? जो भी देश गुड गवर्नेंस को रिप्रेजेंट करता है, यानी सुशासन को बनाए रखता है, उसे ये अवार्ड मिलता है और ये 2007 से देना शुरू हुआ था। यहाँ पर हम बात करें तो अफ्रीका के अंदर हाल फिलहाल के दिनों में एक माउंटेन मिला था जहाँ से गोल्ड निकल रहा है। तो ध्यान रखिएगा, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में एक ऐसा माउंटेन मिला था जहाँ पर रो मात्रा में, बड़ी मात्रा में गोल्ड निकाला जा रहा था, आपने न्यूज़ में देखा भी होगा। इब्राहिम से जुड़ा हुआ एक और शब्द है, याद रखिएगा, इब्राहिम अकॉर्ड। अब्राहिम एकॉर्ड क्या है, न्यूज़ में सुना होगा, ये यूएसए के द्वारा बनाया गया है। इसमें क्या किया गया था, इसराइल जो देश है वो आपका काफ़ी ज़्यादा दुश्मन देशों से घिरा हुआ है, इसराइल के काफ़ी सारे दुश्मन देश हैं, तो उनके आपस में शांति बनाए रखने के लिए यूएसए ने इसराइल की दोस्ती उसके आस पड़ोस वाले राज्यों से, जैसे यूएई, इजिप्ट जैसे देशों से उसका दोस्ती करवाई और इसको नाम रखा गया इब्राहिम एकॉर्ड। तो ध्यान रखिएगा, इब्राहिम एकॉर्ड को किसने करवाया था, यूएसए ने इसराइल के देश के साथ। नेक्स्ट, सांगे वोल्केनो। देखिए ये वोल्केनो आपके सामने आ गया है। ये जो सांगे वोल्केनो है ये हाल फिलहाल के दिनों में इरप्ट हुआ है, इसमें विस्फोट हुआ है। तो विस्फोट तो होते रहते हैं, अब इसमें क्या खास है ऐसा? तो सांगे वोल्केनो की बात करें तो ये आपका, ज़रा देखते हैं, ये जो आपका सांगे है ये एक्वाडोर यानी कि साउथ अमेरिका के देश एक्वाडोर में मौजूद है। चलिए अच्छी बात है, वहाँ पर मौजूद है। ये कौन सी पर्वत श्रृंखला पर मौजूद है? तो ये साउथ अफ्रीका की एंडीज पर्वत श्रृंखला पर मौजूद है। एंडीज से बहुत ही सुंदर सुंदर क्वेश्चन आता है, क्या आता है, एंडीज पर्वत श्रृंखला किस महाद्वीप में मौजूद है? तो सबसे पहले आपका आंसर हो जाएगा साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका में मौजूद है। दूसरी बात, दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला माउंटेन रेंज कौन सी है? तो वो एंडीज माउंटेन रेंज ही है। तो ये जो एक्वाडोर के अंदर सेंगे वोल्केनो है ये इसी एंडीज माउंटेन रेंज पे है। इसकी हाइट कितनी है? 5230 मीटर। नेक्स्ट अगर बात करें तो ये इतना खास क्यों रहा है न्यूज़ में? ये फटने के कारण आसमान के अंदर जो इसके विस्फोट में ऐश है, लावा है, जो धुआँ है, वो 8500 मीटर की ऊंचाई तक देखा गया। ये बहुत ही ज़्यादा होती है। इसके ऊपर सांगे नेशनल पार्क भी बना हुआ है जो यूनेस्को की हेरिटेज साइट में आता है। तो जब ये विस्फोट हुआ सांगे वोल्केनो में तो इस नेशनल पार्क में भी भारी मात्रा में नुकसान पाया गया। नेक्स्ट बात करें एक्वाडोर से प्रश्न क्या आ सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पिछली क्लासेस में बताया हुआ है कि जो ओपेक होती है जो संस्था, उसमें कुल तेरह देश आते हैं। पहले इसमें एक्वाडोर भी आता था लेकिन अब वो इससे निकल चुका है, तो एक्वाडोर अब ओपेक में नहीं आता है। एक्वाडोर की बात करें तो इसकी जो कैपिटल है वो है क्वेटा, और यहाँ पर कौन सी करेंसी चलती है तो यूएस डॉलर यहाँ पर चलती है।
एक आइलैंड है जिसका नाम है गैलापेगोस आइलैंड। ये आपका अमेरिका, जो आपका नॉर्थ और साउथ अमेरिका के हैं, इसके बीच में आपका पड़ता है इक्वेटर के पास, और इस आइलैंड पर भी किसका हक है, इस पे भी इक्वाडोर का कब्जा है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वर्ल्ड ज्योग्राफी के अनुसार। तो गैलापागोस आइलैंड किस देश का है, तो इक्वाडोर का है। एंडीज के बारे में बता चुका हूँ। एंडीज के ऊपर जो साउथ अमेरिका की सबसे ऊँची चोटी है उसका नाम है Mount Aconcagua. Mount Aconcagua South Africa की, साउथ अमेरिका की सॉरी, सबसे ऊँची जो आपकी चोटी है वो भी इसी एंडीज पर्वत श्रृंखला पर पाई जाती है। हाल फिलहाल के दिनों में एक भारतीय महिला ने, जिनका नाम है कामिया कार्ये, उन्होंने इस चोटी पर अपना परचम लहराया था। नेक्स्ट बात करें, इंडिया का एक्टिव वोल्केनो कौन सा है इकलौता, तो आप सभी को पता है बैरन द्वीप, बैरन आइलैंड है। और ये बैरन आइलैंड कहाँ पड़ता है, ये अंडमान निकोबार में जो पिछला द्वीप है यानी कि मिडल अंडमान है, वहाँ पर ये पड़ता है। हाईएस्ट एक्टिव वोल्केनो दुनिया में कहाँ पर है, तो हाईएस्ट एक्टिव वोल्केनो आपका है माउंट कैटापैक्स, और ये माउंट कैटापैक्स इक्वाडोर के अंदर ही है। तो ध्यान रखिएगा, इक्वाडोर में काफ़ी सारे आपके वोल्केनो हैं, जिनमें से एक अभी फटा था और एक जो सबसे ऊंचा है जिसका नाम कैटापैक्स है वो भी वहीं पर है। अगर पूछा जाए अर्थ का सबसे बड़ा वोल्केनो कौन सा है, तो अर्थ का सबसे बड़ा वोल्केनो आपका माउंट मोना लोआ है। माउंट मोना लोआ ये कहाँ पर पड़ता है, हवाई द्वीप में ये पड़ता है। नेक्स्ट हम बात करें सबसे ऊंचा, तो ओल्गे फोकस है जो आपका चिली और अर्जेंटीना के बॉर्डर पर पड़ता है। ये इसमें लिखा नहीं है पर लिख लीजिएगा, मैंने बता दिया आपको। लार्जेस्ट इन सोलर सिस्टम, पूरे सौर मंडल में सबसे बड़ा वोल्केनो कौन सा है, तो उसका नाम है ओलिम्पस मोन्स। ओलिम्पस मोन्स कौन से ग्रह पर पाया जाता है, ये मार्स पर पाया जाता है। चलिए आगे बढ़े। महासमृद्धि महिला सशक्तिकरण स्कीम अभी अभी लॉन्च हुई है, किस राज्य में हुई है, महाराष्ट्र में हुई है। इस स्कीम का काम क्या है, ये महिला सशक्तिकरण यानी कि वुमेन एम्पावरमेंट स्कीम है जो ग्रामीण इलाकों में चलाई जाएगी। इसके चलते क्या हो जाएगा, महाराष्ट्र में जो महिलाएँ हैं उनको अपने पति के जितना इक्वल राइट मिलेगा प्रॉपर्टी के अंदर। ये ध्यान रखिएगा, महाराष्ट्र में अब जितनी भी आपके वाइफ्स हैं उनको हस्बैंड के बराबर इक्वल प्रॉपर्टी राइट मिलेगा। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र की जो कैपिटल है वो मुंबई है। मुंबई कौन से द्वीप पर बसी हुई है, सेलेसेटे आइलैंड यानी कि सेलेसेटे द्वीप पर ये बसी हुई है। महाराष्ट्र के पास निकट एक सी रूट बनाया जा रहा है अरब सागर में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, महाराष्ट्र का गठन कब हुआ था, 1 मई 1960 को। किससे अलग होकर, गुजरात से अलग हुआ था। गुजरात में आपके गुजराती बोलने वाले चले और मराठी बोलने वाले आपके महाराष्ट्र में रह गए थे। नेक्स्ट हम बात करें, महाराष्ट्र में एक फेस्टिवल मनाया जाता है, काला घोड़ा फेस्टिवल, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। एक महाराष्ट्र का डैम है जिसका नाम है जैकवाड़ी डैम, और ये जैकवाड़ी डैम कौन सी नदी पर है, गोदावरी नदी पर है। चलिए आगे बढ़ें।
R H five sixty rocket, ये देखिए ये रहा। हाल फिलहाल के दिनों में इसरो ने इसको लॉन्च किया है और ये आर एच का मतलब है यहाँ पर रोहिणी सैटेलाइट सीरीज़ का ये रॉकेट है। रोहिणी सैटेलाइट सीरीज़ के तीन रॉकेट अभी तक भेजे जा चुके हैं, तीन सीरीज़ आ चुकी है। रॉकेट तो बहुत सारे हैं, सीरीज़ तीसरी है ये। और जो सबसे पहला भेजा गया था इसरो के द्वारा वो 1965 में भेजा था, ये जो आर एच रॉकेट था। कहाँ से भेजा गया है? सतीश धवन स्टेशन श्रीहरिकोटा में है। ये कहाँ पर है आपका? आंध्र प्रदेश में है। ये है साउंडिंग रॉकेट। जो आर एच सीरीज़ के रॉकेट होते हैं वो साउंडिंग रॉकेट होते हैं। साउंडिंग रॉकेट क्या होते हैं ज़रा ध्यान से सुनिए। जब भी भविष्य में इसरो के द्वारा कोई सैटेलाइट लॉन्च करनी हो तो उससे पहले वो एटमॉस्फेयर की स्टडी करता है कि यहाँ पर विंड स्पीड कितनी है, प्लाज्मा का जो थिकनेस है वो कितनी है हवा में। तो ये जो नेचर है एटमॉस्फेयर का, ये जांचने के लिए साउंडिंग रॉकेट भेजे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये आर एच फाइव सिक्सटी एक साउंडिंग रॉकेट है। इसरो की बात करें, बार बार हमारे सामने आते हैं, तो 15 अगस्त 1969 को इसका गठन हुआ था। इसके हेड कौन है? के शिवान। और के शिवान को जो आपका एस्ट्रोनॉमी है, यानी कि जो आपका स्पेस स्टडी से जुड़ा हुआ सबसे बड़ा जो इनाम होता है, जो अवार्ड होता है, वॉन कर्मन अवार्ड, उससे भी नवाजा गया है। नेक्स्ट बात करें, एक जी सैट वन सैटेलाइट है जो लॉन्च की जाएगी इसरो के द्वारा अभी 28 मार्च को, जिसका काम है बॉर्डर इमेजेस को कैप्चर करना। तो इंपॉर्टेंट रहेगा ये, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है 2001 F O thirty two asteroid. ये एक एस्टेरॉइड है। एस्टेरॉइड्स क्या होते हैं? ये आपके सेलेस्टियस बॉडीज़ होती हैं, अंतरिक्ष के बड़े बड़े मासेस होते हैं, और ये जो मोस्टली पाए जाते हैं वो मार्स और जुपिटर के बीच में एक बेल्ट है, उसके अंदर ये घूमते रहते हैं। तो अपनी बेल्ट से ग्रेविटी खोने के बाद ये इधर उधर शिफ्ट हो जाते हैं और ग्रहों की ओर बढ़ते हैं ग्रेविटी के कारण। इसीलिए एस्ट्रॉइड अभी 21 मार्च को ये धरती के पास से सबसे निकलेगा। और आपको बता दें कि अब तक का सबसे बड़ा एस्ट्रॉइड जो धरती के करीब से गुजरेगा वो यही है, 2001 F O thirty two asteroid. चलिए आगे बढ़ेंगे। वर्ल्ड्स फर्स्ट प्लेटिपस सेंचुरी, दुनिया की पहली प्लेटिपस सेंचुरी कहाँ बनने जा रही है? ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? Scott Morrison. तो प्लेटिपस क्या होता है? देखिए ये प्लेटिपस होते हैं। प्लेटिपस स्तनधारी जीव होते हैं, यानी कि मैमल्स होते हैं। कैसे मैमल होते हैं? ये वो मैमल्स होते हैं जो अंडे देते हैं। ध्यान रखिएगा, दो ही ऐसे स्तनधारी जीव होते हैं जो अंडे देते हैं। एक तो ये हैं प्लेटिपस, दूसरे आपके एकेडीमा हैं। तो दोनों को आपने ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ें। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो यहाँ पर छः स्टेट हैं। कितने स्टेट हैं? छः, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर छः स्टेट हैं जिनको आपने याद रखना है। जैसे कि मैं बात करूँ ऑस्ट्रेलिया की राजधानी जो कैनबरा है वो new south new south Wales के अंदर आता है। ये देखिए आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड में नीचे की तरफ सिडनी के नीचे आपका कैनबरा है। और जो मेन मेन आपने क्रिकेट में नाम सुने होंगे, देखिए पर्थ सुना होगा आपने, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में आता है। डार्विन आपका नॉर्दर्न टेरिटरी में आता है, एडिलेड आपका साउथ ऑस्ट्रेलिया में आता है, और जो ब्रिस्बेन है वो क्वींसलैंड में आता है। तो आप ये मैप को अच्छे से पढ़ लीजिएगा।
नेक्स्ट, केंद्रीय साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया है कल निखिल अश्वेश्वर को, इसमें नामांकित किया गया है। ये बहुत बड़े साहित्यकार हैं और ये जो अवार्ड है ये नेशनल अकेडमी के द्वारा दिया जाता है और इसको घोषणा की गई थी अभी पिछले दिन फेस्टिवल ऑफ लेटर फंक्शन के द्वारा। नेशनल अकेडमी ने एक फेस्टिवल मनाया था जिसका नाम था फेस्टिवल ऑफ लेटर फंक्शन, उसमें निखिलेश्वर को ये अवार्ड देने की घोषणा की गई थी। और इस अवार्ड को पाने वाले बहुत सारे लोग थे, करीब 18 के करीब, लेकिन उनमें से आपको दो तीन याद रखने हैं, जैसे कि आपका वीरप्पा मोली को ये अवार्ड मिला है। उनकी जो बुक थी बाहुबली अहिमा, उसमें कन्नड़ भाषा में लिखी गई थी, तो उसके चलते इनको भी मिलेगा। अरुंधति सुब्रमण्यम ने एक बुक लिखी थी when God is a traveller, उसमें भी ये अवार्ड दिया गया है उनको। और ये जो अवार्ड है वो 24 भाषाओं के अंदर दिया जाता है। भारत में बोली जाने वाली संवैधानिक भाषाओं की जो मान्यता है वो 22 है, जो अनुसूची नंबर आठ, शेड्यूल नंबर एट में आपका दिया गया है, लेकिन उसके अलावा दो एक्स्ट्रा भाषाओं में भी ये दिया जाता है। इसमें होता क्या है भाई, एक लाख का पुरस्कार आपको दिया जाता है, विनर प्राइज, प्लस आपको एक शॉल दिया जाता है। चलिए अच्छी बात है। चौथा ग्लोबल आयुर्वेद फेस्टिवल मनाया गया है, जिसको इनोग्रेट किया है पीएम मोदी ने वर्चुअली, यानी कि ऑनलाइन माध्यम से इसको इनोग्रेट किया गया है। ये जो आपका फेस्टिवल है आयुर्वेद फेस्टिवल, ये आयुष मिनिस्ट्री के अंदर आता है। आयुष मिनिस्ट्री खुद किसके अंदर आती है भाई? मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंदर आती है। इसको बनाया गया था 2014 में। आयुष का मतलब क्या है? आयुर्वेद, योगा, यूनानी और सिद्धा और होम्योपैथी, ये इसके आपके प्राचीनतम इलाज के जरिए आयुष मंत्रालय को बनाया गया है। इंटरनेशनल योगा फेस्टिवल कब मनाया? इंटरनेशनल योगा फेस्टिवल की शुरुआत भारत में अभी हो चुकी है। ये 21 जून को ये बनाया गया था सबसे पहली बार, और ये 2015 की बात है। तब से लेकर अब तक इसको मनाया जाता है। और ये जो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि योगा जो है उसका जो वर्ल्ड योगा कैपिटल है वो कहाँ पर है, तो ऋषिकेश में है, ध्यान रखिएगा, ऋषिकेश में उसका कैपिटल है। नेक्स्ट बात करें काला नमक राइस फेस्टिवल, ये तीन दिन तक चलने वाला एक त्यौहार है जो यूपी में के अंदर बनाया जाता है। ये जो काला नमक नाम का राइस है इसको जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग यानी जीआई टैग मिला था 2012 के अंदर। ये टैग क्या होता है भाई? ये जो टैग है वो ट्रिप्स के द्वारा दिया जाता है। ये ट्रिप्स क्या है? ट्रिप्स आपकी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का एक डिपार्टमेंट है जो ये टैग्स देता है, जीआई टैग। इस टैग को मिलने के बाद क्या होता है कि जो भी प्रोडक्ट किसी स्थानीय इलाके में बनता है और जो मशहूर होता है वो ही केवल उस पर अपना टैग लगाकर उसे बेच सकता है इंटरनेशनल मार्केट में, और कोई वो चीज़ इंटरनेशनल मार्केट में नहीं बेच सकता क्योंकि वो उसकी खासियत होती है। तो ये जो काला नमक राइस है ये कहाँ की खासियत है? सिद्धार्थनगर डिस्ट्रिक्ट है यूपी के अंदर, वहाँ पर इसको जीआई टैग मिला है।
इस राइस में आयरन और जिंक की मात्रा ज़्यादा होती है। ये जो काला नमक फेस्टिवल है यूपी में, इसी तरह आपका स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल भी मनाया जाता है झांसी में। इसी तरह जगोरी यानी गुड़ फेस्टिवल भी कहाँ मनाया जाता है? लखनऊ में, यूपी के अंदर ही मनाया जाता है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट जीआई टैग्स हैं जो आपको पता होने चाहिए कहाँ कहाँ मिले गए हैं। तो चंदेरी साड़ी जो है वो मध्य प्रदेश में इसको जीआई टैग मिला है। मैसूर सिल्क आपको पता ही है मैसूर का कहाँ पर है। नवारा राइस ये कहाँ पर मिले हैं? केरल में इसको जीआई टैग मिला है। गुचीची मशरूम जो है इसको कहाँ पर जीआई टैग मिला है? कश्मीर में मिला है। इरोडी हल्दी तमिलनाडु की, और जो ब्लैक राइस काला जो चावल है वो मणिपुर में जीआई टैग इसको दिया गया है। भारत के अंदर जो ट्रिप्स डिपार्टमेंट है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है आपका? चेन्नई में है। जो जी आपका जीआई टैग है इसका डिपार्टमेंट चेन्नई में है। इंडिया की पहली डेडिकेटेड एक्सप्रेस कार्गो टर्मिनल, यानी कि कार्गो सामान को इधर उधर ले जाने वाली पूर्ण रूप से, यानी और कुछ वहाँ पर पैसेंजर नहीं होंगे, सिर्फ कार्गो टर्मिनल ही आपका चलेगा, स्पेशल अलग से सामान का अलग से टर्मिनल, ये आपका बेंगलोर एयरपोर्ट में बनाया जाएगा। बेंगलोर के अंदर एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है जिसका नाम है केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ बेंगलोर पहला ऐसा राज्य, पहला ऐसा सिटी बनने जा रहा है जो एक फुली एसी रेलवे स्टेशन बना रहा है, फुली एसी रेलवे स्टेशन। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कौन सा है तो इंदिरा गांधी एयरपोर्ट जो कि न्यू दिल्ली में है। भारत का ऐसा कौन सा एयरपोर्ट है जो प्राइवेट सहायता से बनाया गया है, पीपीपी पब्लिक प्राइवेट मॉडल के ऊपर आधारित है, तो ये कोची में बनाया गया। कोची कहाँ पर आपका? केरल में। भारत का सबसे पुराना एयरपोर्ट है जुहू एक्रोट। जुहू एक्रोट कहाँ पर है? मुंबई में, जिसको 1928 में बनाया गया था। अगर आपसे पूछा जाए भारत में कुल कितने अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट हैं तो ध्यान रखिएगा चौंतीस हैं। और जो सबसे नया बना है वो कहाँ पर है? कैलिकट, केरल। कैलिकट में है, जहाँ पर आपका कौन आया था? वास्को डी गामा चौदह सौ अठानवे में आया था। जैमोरिन ने उनका स्वागत किया था। चलिए, आत्मनिर्भर निवेशक मित्र पोर्टल, ये जो पोर्टल है ये किसने स्टार्ट किया है? ये ministry of commerce and industry के अंदर आ रहा है, स्टार्ट किया गया है। इसके मिनिस्टर कौन है? यूनियन पीयूष गोयल इसके मिनिस्टर हैं। इसमें क्या होगा, जो आपके लोकल लोग हैं, यानी कि जो इंडिया के लोग हैं, डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स हैं, जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं अपने पैसे को टैक्स से बचने के लिए, तो, तो उस चीज़ के लिए जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं टैक्स से बचने के लिए अपना पैसे को, तो वो डोमेस्टिक इन्वेस्टर आपके कहलाते हैं। उनके लिए बनाया गया है ये पोर्टल। यहाँ पर इस पोर्टल पर ये जाएंगे और अपना जो भी क्वेश्चन है, जहाँ भी इनको पैसा डालना है, उसकी जानकारी ले सकते हैं। ये अभी ट्रायल फेज़ में चल रहा है, अभी स्टार्ट नहीं हुआ है और इसे रीजनल भाषाओं में ही रखा गया है। इसको लॉन्च किया जाएगा एक मई 2021 को।
नेक्स्ट बात करें GST revenue collected in Feb फरवरी 2021 में कुल कितना जीएसटी कलेक्ट किया गया था? यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लाख तेरह हज़ार एक सौ तैंतालीस करोड़, इतना ज़्यादा जीएसटी कलेक्ट किया गया था फरवरी के अंदर। जीएसटी क्या आता है आपका? Goods and service tax. ये कौन से बिल के जरिए लाया गया था संसद में? 122वें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल के जरिए आया था। ये जीएसटी एक्ट कौन से एक्ट के थ्रू बना है? 101 अधिनियम जो आपका संविधान संशोधन अधिनियम है उसके जरिए आया था। और इसको भारत में शुरू कब किया गया था? 1 जुलाई 2017 से ये फोर्स में आ गया था, यानी ये चालू हो गया था। भारत के संविधान में इसको कौन सा आर्टिकल दिया गया है? 279 ए। और ध्यान रखिएगा इससे अगला आर्टिकल जो है 280, वो भारत में वित्तीय आयोग यानी फाइनेंस कमीशन के ऊपर आपका डेडिकेटेड है। जीएसटी क्या है? एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स है। भारत में जो जीएसटी कलेक्ट करने का जो सिस्टम है वो कनाडा के मॉडल पर आधारित है और दुनिया में सबसे पहले जो जीएसटी लाने वाला देश था उसका नाम है फ्रांस। नेक्स्ट करें मेरा राशन ऐप। ये जो मेरा राशन ऐप है ये consumer affairs ministry, consumer affairs ministry जिसको पीयूष गोयल ही संभालते हैं, इनके द्वारा इसको ये लॉन्च किया गया है। ये 12 मार्च को लॉन्च हुआ है और ये 32 स्टेट और केंद्र शासित प्रदेशों में इसे लागू किया गया है। किस स्कीम के अंदर? One nation one ration card के अंदर इसको रखा गया है। तो मेरा राशन ऐप ध्यान रखिएगा कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री के अंदर आता है। तो आज की Current Affairs यहीं पे समाप्त होती हैं भाई। आज एक और क्लास आपको देखने को मिलेगी, वो है हरियाणा जीके से करंट के जो क्वेश्चन है, वहाँ पे मैं शाम तक वीडियो डाल दूंगा, तो वो क्लास भी आप देखिएगा। चलिए तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, टाटा बाय बाय।